नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Mukesh Burdak और आज का हमारा ये वीडियो है कि आप GoDaddy एक GoDaddy account से दूसरे GoDaddy account में डोमेन को कैसे transfer कर सकते हैं उसके बारे में। तो आपको क्या करना है, जिस अकाउंट से आपको GoDaddy account जिस अकाउंट में transfer करना है, अगर आपको आपके पास उन दोनों की एक्सेस हैं तो दोनों को अलग-अलग ब्राउज़र में लॉगिन कर लीजिए और उसके बाद में जिस अकाउंट से हमें transfer करना है उस पर हम लॉगिन हो जाते हैं। अभी हमने यहाँ पे लॉगिन किया है और हम चलते हैं अपने माय प्रोडक्ट्स के सेक्शन में। ये डोमेन है और इसके सामने जो मैनेज लिखा हुआ है इस पर क्लिक करें। जैसे ही हम मैनेज पे क्लिक करते हैं उसके बाद में आपको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद में transfer domain to another GoDaddy account पे क्लिक करें। जैसे ही आप transfer to domain another GoDaddy account पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालनी है जिस अकाउंट में आप transfer करना चाहते हैं, यानी कि इस अकाउंट से जिस अकाउंट में आप transfer करना चाहते हैं वहाँ पे अपनी उसकी ईमेल आईडी डालें और कस्टमर आईडी ऑप्शनल है, अगर आप डालें हैं डालते हैं तो ठीक है, अन्यथा कोई दिक्कत नहीं है। और अभी हम ईमेल आईडी डालते हैं, ये हमने डाल ली और इसके बाद में कस्टमर आईडी ऑप्शनल है जो कि मैंने पहले भी बताया। और उसके बाद में है do you want to copy the current contact current domain contact information, यानी कि जो आपकी इंफॉर्मेशन है वो आप सेम रखना चाहते हैं या उसे चेंज करना चाहते हैं। तो आप अगर सेम रखना चाहते हैं तो यस कर दीजिए। अगर आप यस पे क्लिक करते हैं तो जिस भी अकाउंट में आप transfer करने कर रहे हैं वहाँ पे आपको कोई भी डिटेल नहीं देनी होगी, और नो करेंगे तो आपको वहाँ पे सारी की सारी डिटेल दोबारा से फिल करनी होगी। transfer डोमेन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप transfer डोमेन पे क्लिक करते हैं तो आपको ये मैसेज दिखाई देता है, your transfer request in the process, we will send you mail. जिस जो भी अपन ने मेल आईडी दी है उस पर हमें एक मेल मिली है जिसे हम एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद में अपने पास डोमेन आएगा तो हम उस अकाउंट में चलते हैं। हम अपने जीमेल को रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये अपने पास मेल आई है और ये डोमेन के लिए आ रहा है, एक्टिवेट नाउ का ऑप्शन आ रहा है। इस बटन पे अपन क्लिक करेंगे। एक्शन नीड, ये बोल रहा है कि ये जो डोमेन है और इसको आप क्या एक्सेप्ट करते हैं, यस एक्सेप्ट दिस डोमेन पे क्लिक करें। अब आपको अपना यहाँ पे उस अकाउंट में जो कॉन्टैक्ट डिटेल दी गई थी वो यहाँ आ रही है, तो आपको वो सेम रहने देनी है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। और अगर आप चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। यस I understand, इनकी जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है वो आप रीड कर सकते हैं। बीइंग transfer पे क्लिक करें।
सक्सेसफुली आपका domain was transfer to your account. अब आप अपने अकाउंट में ये डोमेन देख सकते हैं। इस प्रकार से आप अपने डोमेन को एक GoDaddy account से दूसरे GoDaddy account में transfer कर सकते हैं। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है या सुझाव है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। और ये वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर से लाइक करें, और अच्छा नहीं लगा है तो फिर भी आप कमेंट करें कि आपको कौन सा पार्ट अच्छा नहीं लगा। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आगे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।